परिजय आओ अपने इस अध्याय में हम अनुवन शिक्ता तथा विकास के बारे में विस्तार से चर्चा करें उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विकास को परिभाशित करना जीवन का उद्गम समझना उपार्चित तथा वंश्यानुगत लक्षणों को पहचानना जाती उद्भवन समझना विकास तथा वर्गी करन को समझना अनुरेखन विकासात्मक संबंधों को समझना जीवाश्म को पहचानना विकास चरण को समझना विकास तथा प्रगती में अंतर पहचानना और मानव विकास की प्रक्रिया समझना विकास विकास एक सतत प्रक्रिया होती है जिससे हूकर वर्तमान जीव तथा पौधे जीवन के उदगम के समय से विक्सित हुए हैं विविधता जैसा की हम पहले चर्चा कर चुके हैं कि विविधता सजीवों में सामान अभी लक्षरों से अलग विक्सित संदचनात्मक, कारियात्मक एवं वहवारात्मक परिवर्तन होती है विविधताओं का उदगम तथा संचयन आवशक होता है त्यूंकि ये विकास के लिए कच्चा पदार्थ प्रदान करती हैं विविधताओं के प्रकार विविधता आनुवन्शिक या गैर आनुवन्शिक हो सकती है आनुवन्शिक विविधता विकास में प्रतिभागिता करती है जबकि गैर आनुवन्शिक विविधता विकास में प्रतिभागिता नहीं करती है कोशिकाओं की प्रविर्ति के आधार पर जहां ये विविधता उत्पन होती है दो प्रकार की विविद्दाएं होती हैं। आनुवन्शिक होती हैं। ऐसी विविदताएं जीवों के जीन में पाई जाती हैं। ये या तो पहले से ही उनके पूरवजों में उपस्तित होती हैं या समय के साथ उत्पन्न हो सकती हैं। ये विविदताएं आनुवन्शिक होती हैं तथा विकास के लिए कच्चे पदार् निर्माण करती हैं। ये परिवर्तन कुछ प्राकृतिक कारकों या मानविये गदिविधियों द्वारा हो सकते हैं। अधिक संभावना होती हैं। तथा ये हानिकारकजीनों की होमो जाइगोसिटी की आवृत्ति में वृध्धि करती हैं। ये बिना किसी अनुकूलन के विविधता प्रदान करती हैं। जीवन की उत्पत्ति के सिध्धान्त को डार्विन के प्राकृतिक चयन के सिध्धान्त द्वारा सर्वश्रेष्ट रूप से समझाया गया है। इस सिध्धान्त के तीन मुख्य बिन्दु हैं। आनुद्वारा अनुवन्शिक रूप से अपनाया जाते हैं। तथा पीडी दर पीडी ये धीरे धीरे बढ़ती हैं। या ये प्राकृतिक रूप से चयनित हो जाती हैं। स्टेनले एल मिलर तथा हेरोल्ड सी उरे ने सन 1953 में अपने अनुरूपन प्रयोग में लगु कारक स्थितियों के अंतरगत अधी साधारन योगिकों से साधारन योगिकों के गठन को प्रयोग से सिध्ध किया था। उपार्जित तथा वन्शानुगत लक्षन आनुवन्शिक अभिलक्षन वे होते हैं जो जनन कोशिकाओं में DNA द्वारा नियंतरित होते हैं तथा एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में इस्थानांतरित होते हैं। इन अभिलक्षनों में किसी भी परिवर्तन का परिणाम विवित्ता होती है। उपार्जित अभिलक्षन वे होते हैं जो किसी जीव द्वारा उसके जीवन में उपार्जित किये जाते हैं तथा ये DNA में कोई भी परिवर्तन नहीं लाते हैं तथा इस प्रकार अगली पीड प्रजातियों के बनने की प्रक्रिया है। प्रजातियों के एक अन्य समश्टी में पलायन से नव समश्टी में नए लक्षण के विस्तार में सहायता प्राप्त होती है। गुण सूत्र संख्या में परिवर्तन से भी दो उपसमोहों में भयंकर अंतर उत्पन हो सकते हैं। यौन जनन से भी विविदता उत्पन होती है। भगौलिक अवरोधक अथवा भगौलिक व्योजन यथा नदी या परवतों का समश्टी के दो उपसमोहों के मध्धे अंतरा गमन जीन प्रवाह के स्तर में कमी लाता है। जनन वियोजन दो उपसमोहों के मध्धे उत्पन होता है। जिसका अर्थ है दो उपसमोहों वे लक्षण विक्सित कर लेते हैं जो उन्हें एक दूसरे के साथ सहचारी नहीं होने देते। विकास तथा वर्गी करण उनके उधारन से अधिक स्पष्ट रूप से समझा जा सकता है। वे निकटतम संबंदित होते हैं क्यूंकि उनके पूरवज समान होते हैं। इस प्रकार हम प्रजातियों के छोटे समोहों का निर्मान हालिया समान पूरवजों के साथ कर सकते हैं। फिर इन समोहों के उप समो अधिक समान पूर्वच होंगे। विविद परिवर्थनों से होकर गुजर रहे हैं। अधिक समान होती हैं। लेकिन कार्रे भिन्न होते हैं। उधारण एक मेडक, पक्षी तथा पुरुष का अगरबाहू। यहड़ी की एकी ही मूल संकल्पना पर निर्मित होते हैं। किन्तू इनके कार्रे भिन्न होते हैं। यहथा कूदना, उड़ना तथा पकरना। समरूप अंग वे अंग होते हैं, जिनकी मूल संचना तो भिन्न होती है। किन्तू उनके कार्रे समान होते है। उधारण, कीटों तथा पक्षियों के पंखों की संदचना भिन्न होती है, किन्तु वे उड़ने का ही कारे करते हैं। जीवाश्म अधीत में रहने वाले मृत पशुओं या पौधों के अफशेशों को जीवाश्म के रूप में जाना जाता है। एमोनाइट यानि अक्षेरुक, नाइटिया यानि मचली तथा राजासूर यानि डाइनसौर जीवाश्मों के कुछ उधारण हैं। यदि हम मिट्टी को खोते हैं तथा जीवाश्म को खोजना आरंब करते हैं, तो हम पाते हैं कि सतह के निकट उन जीवाश्मों की तुल्ला में नए जीवाश्म मिलते हैं, जो हमें गहरी सतह में जाकर प्राप्थ होते हैं। चलिए हम अब सौ मिलियन पूर्व से आरंब करते हैं। कुछ अक्षेरुक सागटतट पर मारे गए तथा रेत में दफन हो गए। और रेत एकत्र होती गई तथा दाप के चलते रेतीले पत्थर बनते गए। लाखों वर्ष उपरांद एक क्षेत्र में रहने वाले डाइनासौर मर गए तथा उनके शरीर मिट्टी में थपकए। यह मिट्टी चट्टानों में परिवर्दित हो गई। चट्टानों में पहले से ही अक्षेरुकियों के जीवाश्म थे। इसके और कई लाखों वर्ष उपरांद आश्व जैसे जीवों के शरीर उसक्षेत्र में चट्टानों में दब कर पहले से बनी इन चट्टानों पर जीवाश्म बन गए। कई वर्ष उपरांद ख्षरन अथवा जल प्रवाह के द्वारा कुछ चट्टाने हटीं तथा आश्व नुमा जीवाश्मों का पता चला। उप्योगी हो गए। कुछ डैनसौर में पंक पाए जाते थे। हालकि उन्होंने उड़ने के लिए कभी भी पंकों का प्रयोग नहीं किया। विक्सित प्रजातियां कभी भी पैत्रिक प्रजातियों से भिन्न नहीं होती है। विकास प्राकृतिक तथा आनुवंशिक विचलन पर आधारित होता है जो एक साथ मिलकर एक ऐसी समश्टी का निर्मान करते हैं जो अपनी पैत्रक प्रजाति से वियुक्त होती है। मानव विकास को मानव जातियों के रूप में मानते रहे। टाइम डेटिंग के आधार पर जिवाश्मों के अधेयन तथा डिन अनुक्रम को सनलगन कर आणविक जाति वृत्त के आधार पर अब यह सपष्ट हो गया है कि सभी मानव जाती एक ही ही होमो सेपियन्स से संबंदित हैं। तथा कुछ पूरे द्वीप में फैल गए। कुछ ने अफ्रीका छोड़ दिया तथा समय के साथ पूरे ग्रह पर फैल गए। अन्ने प्रजातियों के समान पूरवजों के इन समुहों ने भी अपना जीवन अभीभावी परिवेश में व्यतीत किया। तथा विभिन भागोलिक शित्र में विशेश विशिष्टताओं के साथ विभिन रनके होने के लिए आनुवनशिक विविदता विक्सित कर ली। क्या आप जानते हैं। टी डॉबजेंस्की ने आनुवनशिक तथा प्रजातियों का उद्गम नामक पुस्तक लिखी है। कोकरवेट जटिल जयव योगिकों के संग्रह होते हैं तथा खंड करण एवं विखंडन द्वारा प्रगती तथा विभाजन में सक्षम होते हैं। आरंभिक कोशिकाएं प्रवृत्ति में अवाइविये, प्रोकेरियोटिक तथा कीमो पर पोशित थी। AI ओपरिन ने जीवन की उत्पत्ती पुस्तक 1936 में लिखी। हरबर्ट स्पेंसर ने विकास शब्द दिया। चास डार्विन ने जैविक विकास के सिध्धान्थ का प्रस्ताव दिया, जो संशोधन के साथ वन्शानुक्रम प्रतिपादित करता है। लिनार्डू दा विंसी को भूविज्यान का जनक के रूप में भी जाना जाता है। W.F. लिबी ने कारबन 14 डेटिंग तकनीक का प्रस्ताव दिया, जिसे पूर्ण डेटिंग तकनीक भी कहा जाता है। बॉल्ट वोट ने डेटिंग जीवाश्मों के लिए यूरेनियम आधारित पधति का सुझाव दिया। नेंडर्थल मैन प्रथम सभे व्यक्ति था, जबकि क्रोम मैगनन मैन को आधोनिक व्यक्ति का विलुप्त प्रतिनिधी माना जाता है। मानव को बंदरों से अधिक चिंपांजी के नजदीक माना जाता है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। विविदताओं के मुख्य स्रोत हैं उत्परिवर्तन, जीनों का पुनरसंयोजन, आनुवन्शिक विचलन आदी। उत्परिवर्तन, आनुवन्शिक पदार्थ में एका एक व्रिहद तथा आनुवन्शिक परिवर्तन होते हैं। उत्परिवर्तन एक विकासात्मक कारक के रूप में कारे करता है, तथा समश्टी में विविदताओं का निर्मान करता है, एवं उसे बनाए रखता है। प्राकृतिक चयन विभिन जनन के माध्यम से संचालित होता है, जिसकी वजह से कुछ लापकारी आनुवन्शिक विविदताएं समझ्टी के अधिक से अधिक सदस्यों के बीच फैल जाती हैं, या उनकी जीन अवृत्ती में वृत्धी करती हैं। आनुवन्शिक विचलन पैतरिक आवृत्ती में याद्रिचिक परिवर्तन होता है, जो अचानक उतार जड़ाव से उत्पन होता है। चांज डेर्विन ने जैविक विकास के लिए प्राकृतिक चयन के सिध्धान्त का प्रतिपादन किया उन्होंने प्रतिपादित किया कि केवल उप्योगी निरंतर विविदता ही विकास में सहायता करते हैं तथा प्राकृतिक चयन एक मिश्रित समश्टी से सर्वश्रेश्ट अनुकूलित प्राणियों का चयन करता है। जीवन के उद्गम का सबसे स्विकृत सिध्धांत है कीमो सिंथेटिक सिध्धांत। इसका प्रतिबादन उपरिन तथा हेल्डेन द्वारा किया गया था। यह बताता है कि जल में प्राचीन जीवन की उद्पत्ती 4.2 बिलियन वर्ष पूर्व आधी काल में रासाइनिक विकास द्वारा प्रिथ्वी के परियावरण में कमी के साथ हुई। इसे प्रयोग द्वारा मिलर तथा उरे द्वारा समर्थन प्राप्त हुआ। विकासात्मक संबंध जीवों के वर्गी करण द्वारा अनुरेखित किये जा सकते हैं। जीवाश्म वे अफशेश अथवा विलुप्त जीवों के कड़े अंगों की छवियां होती हैं जो तलचटी चट्टानों में संदक्षित की जाती हैं। ये विकास के लिखित दस्तावेश हैं। विकासात्मक संबंध कुछ अंता कालीन चरणों द्वारा निर्धारित किये जाते हैं। उधारण पंक वाले डाइनसौर यह विचार प्रदान करते हैं कि पक्षी भी विशाल काय सरी स्रिप हुआ करते थे। एक समान पूर वज कई आसमान परिलक्षित संदचनाओं का विकास कर सकता है। उधारण पत्ता गोभी, फूल गोभी, कोहलारबी, काले, ब्रोकली आदी, जंगली पत्ता गोभी के पौधे से। विकासात्मक संबंधों का निर्धारण आणविक वन्शागती के आधार पर भी हो सकता है। विशेश तोर पर रक्त प्रोटीन तथा परिवर्तित डिने मात्रा। मानविकास अफरीका से होना आरंब हुआ तथा इसमें असंखे मानव प्रकार समलित हैं। जैसे अफरीकी बंदर मानव, जावा बंदर मानव, पैकिंग मानव, क्रो मैगनन मानव तथा आधुनिक मानव। झाप कार रक्त बंदा हुआ प्रा करक्तु है। जी समें ग्रिम्न समलित हम लग टूब हाइब। प्रोट भैरीकास अऑज होना आरंव कने बंदर मानव़ notम् ऐसे बंदर्टर मान आरे दिराशनियों आर बंदर हैं। झाल झाल